नमस्कार दोस्तों, स्वागत है सभी techno world में। मेरा नाम विशाल और दोस्तों आज की इस वीडियो हम बात करने वाले हैं किस तरीके से आप अपने विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम या फिर विंडोज़ पार्टीशन को कॉपी कर सकते हैं एक न्यू SSD में। तो दोस्तों अगर आपने भी एक न्यू SSD को परचेज़ किया है कुछ इस तरीके से, जैसे कि मैंने अभी यहाँ पे क्रूशियल का SSD को परचेज़ किया है, और दोस्तों अगर आप कॉपी करना चाहते हैं इसके अंदर आपके विंडोज़ पार्टीशन को या फिर आपके विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम को जो कि सी ड्राइव में मोस्टली लोकेटेड होता है, तो अगर आप इसको कॉपी करना चाहते हैं इस SSD के अंदर तो किस तरीके से आप इसको कर सकते हैं, आज के इस वीडियो हम आपको बताने वाले हैं। तो दोस्तों सबसे पहली चीज़ कि आपका जो हार्ड डिस्क होता है, इसके अंदर जो सी ड्राइव होता है उसके अंदर आपका complete Windows operating system stored होता है। उसको हम कह सकते हैं कि वो आपका बूटिंग पार्टीशन है। तो दोस्तों वहाँ से आपका कंप्लीट सिस्टम बूट होता है। अब अगर आप आपके लैपटॉप में या फिर आपके कंप्यूटर में एक न्यू SSD को इंस्टॉल करना चाहते हैं फास्टर बूटिंग के लिए, तो ज़रूरत ये होती है कि आपको सी ड्राइव का जो भी फाइल्स है, आपके जो सी ड्राइव में जितने भी फाइल्स है, जितना भी सिस्टम है, उसको कॉपी करने की ज़रूरत होती है आपके न्यू SSD में। अब इसको किस तरीके से किया जाए, इसके लिए हम यहाँ पे आज के दिन में आपको बताने वाले हैं। और आज हम यहाँ पे यूज़ करने वाले एक सॉफ्टवेयर को जिसका नाम है Macrium Reflect. तो, तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं इस वीडियो की और देखते हैं किस तरीके से हम कॉपी कर सकते हैं हमारे सी ड्राइव को हमारे SSD में। अब दोस्तों एक चीज़ की जो आपको ज़रूरत पड़ेगी सी ड्राइव से SSD में कॉपी करने के लिए, वो होगा एक एक्सटर्नल हार्ड ड्राइव केस। तो ये 500-600 रुपये में और बहुत ही चीप कॉस्ट पे मिल जाता है। इसमें आपको एक्चुअली कनेक्ट करना पड़ता है आपके SSD को, और आप अपने इस SSD को इसमें कनेक्ट करके फिर यूएसबी केबल की मदद से आप अपने लैपटॉप में कनेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं हमारा प्रोसेस कि किस तरीके से हम कॉपी कर सकते हैं हमारे सी ड्राइव को हमारे इस SSD में। अब तो सबसे पहले मैं क्रोम ब्राउज़र में यहाँ पे जाने वाला हूँ और क्रोम ब्राउज़र में जाके एक सॉफ्टवेयर को मैं डाउनलोड करूँगा। तो यहाँ पे क्रोम ब्राउज़र मेरा ओपन अप हो चुका है। यहाँ पे मैं सर्च करूँगा Macrium Reflect, ठीक है। तो मैं Macrium Reflect को यहाँ पे सर्च करने वाला हूँ। ओके, तो ये सर्च मैंने कर लिया यहाँ पे। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं सबसे पहला ही लिंक है, इसके ऊपर मैं क्लिक करूँगा। इसके बाद में आपको नीचे स्क्रॉल करके जाना है और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि रिफ्लेक्ट फ्री, इसको आपको डाउनलोड क्लिक करना है। Continue, close. अब आपका सॉफ्टवेयर यहाँ पे डाउनलोड हो रहा है, जस्ट एक से दो मिनट लगेंगे। ठीक है, अब ये डाउनलोड हो चुका है, इसके ऊपर मैं क्लिक करूँगा और ये अब स्टार्ट हो जाएगा। ये एक्चुअली जो डाउनलोड हुआ है ये एक छोटा सॉफ्टवेयर है। यहाँ पे मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा और ये स्टार्ट हो जाएगा। अब कंप्लीट सॉफ्टवेयर डाउनलोड अब जाके होगा यहाँ पे, तो मैं डाउनलोड के ऊपर क्लिक करूँगा। ओके, तो अब ये डाउनलोड होना स्टार्ट हो चुका है। मैं इसको फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ आप सभी लोगों के लिए एंड डाउनलोड हो जाएगा। एक बार ये स्टार्ट होता है फिर उसके बाद में। ओके, तो डाउनलोड हो चुका है। अब आपको यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करना है।
Next, I accept, next. यहाँ पे आपको होम सेलेक्ट करना है, नेक्स्ट पे क्लिक करिए। रजिस्टर आप करना चाहें तो कर सकते हैं, मैं नहीं करना चाहता हूँ तो मैं रजिस्टर नहीं करूँगा। नेक्स्ट, और वापस से एक बार नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, इंस्टॉल। तो दोस्तों यहाँ पे इंस्टॉलेशन चालू हो जाएगा, कुछ टाइम लग सकता है इसको, एक से दो मिनट कुछ टाइम लगेगा। मैं फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ इसको, इंस्टॉलेशन प्रोसेस को। ओके, तो ये कंप्लीट हो चुका है। फिनिश मैं करता हूँ यहाँ पे, और फिनिश करने के बाद में सॉफ्टवेयर स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है, मैं फिनिश के ऊपर क्लिक कर रहा हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे दो ड्राइव शो होने चाहिए, एक SSD और एक हार्ड डिस्क। यहाँ पे SSD शो नहीं हो रहा है, इसलिए मैं रिफ्रेश के ऊपर क्लिक करूँगा एक बार। ओके, आ चुका है। क्लोन दिस डिस्क पे क्लिक करेंगे। अब सिलेक्ट करना है यहाँ पे सेकेंड ड्राइव जो कि SSD सिलेक्ट कर लिया। सबसे पहले सिस्टम रिजर्व को मूव करेंगे, उसके बाद में और भी देखेंगे कोई अगर सिस्टम फाइल है तो उसको मूव करेंगे, नहीं तो सी ड्राइव को मूव करेंगे। तो यहाँ पे सी ड्राइव को मैं मूव कर रहा हूँ क्योंकि और भी कोई सिस्टम फाइल नहीं। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं थोड़ा सा स्टोरेज कम हो चुका है। रीज़न इसका ये है क्योंकि टू फोर्टी जी बी का SSD है। अब दोस्तों आप सोच रहे होंगे कि मैंने क्यों कहा कि आपका स्टोरेज अमाउंट थोड़ा कम हो सकता है। तो दोस्तों इसका रीज़न ये है कि सपोज़ करिए कि आपका जो हार्ड डिस्क है आपके पास में, उसमें जो आपका सी ड्राइव था फोर हंड्रेड जी बी का था, लेकिन आपने जो SSD परचेज़ किया वो टू फोर्टी जी बी का है। अब let us suppose करते हैं कि आपका जो फोर हंड्रेड जी बी का जो सी ड्राइव था उसमें से टू हंड्रेड जी बी यूटिलाइज था ऑलरेडी, मतलब कि टू हंड्रेड जी बी का डेटा आपके ड्राइव में था और टू हंड्रेड जी बी एम्प्टी था। अब लेकिन क्योंकि आपका जो SSD है ये सिर्फ और सिर्फ टू फोर्टी जी बी का है, तो इसके अंदर सिर्फ और सिर्फ टू फोर्टी जी बी का ही डेटा आ सकता है। तो दोस्तों अब होगा क्या कि एक्चुअली टू हंड्रेड जी बी का जो डेटा आपके ड्राइव में ऑलरेडी था वो तो कॉपी हो जाएगा, लेकिन जो स्पेयर स्पेस था, मतलब कि जो बचा हुआ टू हंड्रेड जी बी का स्पेस था वो एक्चुअली यहाँ पे रिड्यूस हो जाएगा और वो सिर्फ और सिर्फ फोर्टी जी बी बचेगा। तो मैक्सिमम जो यहाँ पे आपको कैपेसिटी देखने को मिलेगी आपकी न्यू ड्राइव की वो होगी टू फोर्टी जी बी तक, जहाँ पे टू हंड्रेड जी बी का ऑलरेडी डेटा सेव होगा और फोर्टी जी बी ब्लैंक स्पेस बचेगा। तो दोस्तों इसीलिए मैंने कहा था कि आपका जो ड्राइव का साइज़ होगा वो छोटा हो सकता है डिपेंडिंग अपॉन आपका SSD का स्टोरेज। तो दोस्तों चलिए अब आगे बढ़ते हैं और मैं यहाँ पर नेक्स्ट पे क्लिक करूँगा एंड वापस से मैं नेक्स्ट पे क्लिक करूँगा। अब यहाँ पे फिनिश पे क्लिक करेंगे। अब ये आपका पूरा डेटा शो हो रहा है, फिनिश पे क्लिक करते हैं। अब ओके पे क्लिक करेंगे।
ओके पे क्लिक करेंगे अभी यहाँ पे। अब आपका प्रोसेस शुरू हो चुका है। तो ये अब पूरा का पूरा डेटा कॉपी होगा। अब आपका आपका जो सी ड्राइव में डेटा होगा, आपका जो भी सिस्टम फाइल होगा, वो सारा का सारा अब यहाँ पे कॉपी हो जाएगा। इसको थोड़ा टाइम लगेगा, मैं फास्ट फॉरवर्ड इसको कर देता हूँ। एक चीज़ का आप ध्यान देना कि आपका जो भी डेटा आपके सी ड्राइव में है, आपका जो भी डेटा है वो कम होना चाहिए देन दी आपके SSD के साइज़ से। अगर आपका S S D two forty G B का ही है तो आप एक चीज़ का ध्यान रखिए कि आपका जो भी डेटा होना चाहिए आपके सी ड्राइव में टू हंड्रेड जी बी के आसपास ही होना चाहिए। अगर नहीं है तो उसको कम करने की कोशिश करिए, जो भी टेम्प्रेरी डेटा है उसको मूव कर दीजिएगा, क्योंकि अगर आपका ज़्यादा डेटा है तो कॉपी नहीं हो पाएगा। ठीक है, तो इस बात का ख्याल रखिएगा। अब मैं यहाँ पे फास्ट फॉरवर्ड कर रहा हूँ, 96%, 100%। अब दोस्तों यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है प्रोसेस। ठीक है, तो जब कंप्लीट हो जाए तो ऑटोमेटिकली यहाँ पे विंडो ओपन हो जाएगा जहाँ पे आपका SSD होगा। तो यहाँ पे लोकल डिस्क जी जो है मेरा SSD है, मैं इसको क्लोज़ कर रहा हूँ। ये कंप्लीटेड है, क्लोनिंग कंप्लीट हो चुका है। यहाँ पे सारा डेटा मेरा कॉपी हो चुका है सी ड्राइव से मेरे SSD में। इसको मैं क्लोज़ करता हूँ एक बार। ओके, मैं आपको एक बार शो कर देता हूँ। दिस पीसी में जाएंगे आप, जब माई कंप्यूटर में जाएंगे तो वहाँ पे आप जाके ड्राइव्स को देख सकते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे अगर आप जाएंगे दिस पीसी में तो यहाँ देख सकते हैं सी ड्राइव और जी ड्राइव दोनों में सेम डेटा कॉपी हो चुका है। तो सी ड्राइव का डेटा अब जी ड्राइव में कॉपी हो चुका है। ये सी ड्राइव का डेटा है और ये जी ड्राइव का डेटा है। आप देख सकते हैं एग्जैक्टली सेम डेटा यहाँ पे है।
तो दोस्तों ये था हमारा कंप्लीट ट्यूटोरियल कि किस तरीके से आप अपने विंडोज़ सिस्टम को या फिर C Drive Partition को कॉपी कर सकते हैं एक न्यू SSD के अंदर। आई होप कि ये जो कंप्लीट ट्यूटोरियल था आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल रहा होगा। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना ना भूलिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिए हमारे चैनल को, और मिलते हैं एक दूसरे वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय।